सभी को नमस्कार। Digital Teacher ट्रेनिंग सेशन में आप सभी का पुनः स्वागत करता हूं। आज मैं आपको असेसमेंट टूल्स के बारे में समझाऊंगा, बात करूंगा। जैसे एक असेसमेंट टूल्स है जो बच्चों का मूल्यांकन करने के लिए KAHOOT नाम से, आप गूगल पर जाकर KAHOOT लॉगिन करेंगे, KAHOOT लिखेंगे और KAHOOT लिखने के बाद आपके पास जो साइट खुलेगी kahoot.com, उसे आप ओपन करेंगे। ये कोई ऑनलाइन जाकर लैपटॉप डेस्कटॉप पर ही नहीं, आप मोबाइल पर जाकर भी प्ले स्टोर पर जाएंगे, KAHOOT टाइप करेंगे और उस ऐप को इंस्टॉल करेंगे, ओपन करेंगे, सेम पेज खुलेगा। प्रत्येक ऐप पर जाने के बाद आपको अपना उस पर साइन अप करना होता है, अपनी आईडी बनानी होती है। इस ऐप पर मेरी आईडी पहले से बनी है तो मैं सीधा लॉगिन करूँगा। आप पहले साइन अप करेंगे। साइन अप करने के बाद आप देखेंगे कि इस पर कुछ प्लान बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है और कुछ आपको पे करना होगा। हम केवल फ्री प्लान की बात करेंगे और एक क्वेश्चन सीरीज़ तैयार करने की आज चर्चा करते हैं। चर्चा करने से पहले मैं आपको बताऊं कि इस पर हम कोई ज़रूरी नहीं कि हम पेड ही लें। जैसे मैं क्रिएट पर क्लिक करूंगा तो इस प्रकार का एक KAHOOT पर मैं क्लिक करूंगा और KAHOOT पर क्लिक करते के साथ ये क्रिएट ए न्यू KAHOOT नाम पर ओपन होकर आएगा। टेम्पलेट भी बने हैं बहुत से, उन टेम्पलेट पर आप स्वयं जाकर देख सकते हैं, डिफरेंट टाइप के टेम्पलेट है। मैं एक न्यू KAHOOT पर क्रिएट करूंगा, इस प्रकार का पेज खुलेगा, उस पर स्टार्ट टाइपिंग your question आएगा और नीचे आंसर आएंगे चार, है ना। तो मैं क्या करता हूँ, मैं एक आपको एक क्वेश्चन ऊपर टाइप करके देखते हैं। हम कुछ भी क्वेश्चन बना लीजिए, मैथ, इंग्लिश, ज्योग्राफी, जो भी आप सब्जेक्ट के संबंधित बनाना चाहते हैं। जनरल नॉलेज के बनाना चाहते हैं तो जनरल नॉलेज के भी क्वेश्चन आप बना सकते हैं। जैसे मैं एक क्वेश्चन बनाता हूँ कि उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री का नाम क्या है, वर्तमान मुख्यमंत्री का नाम क्या है, है ना। वैसे आजकल तो उत्तर प्रदेश के बाहर के लोग भी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को भूलते नहीं हैं, बाबा बुलडोजर और जाने क्या क्या नाम से उन्हें जानते हैं, है ना। और इसमें चार ऑप्शन मुझे भरने होंगे जिनमें से एक आपको मुझे सही लगना होगा। जैसे मैं पहला नाम टाइप करता हूँ अखिलेश यादव जी, क्योंकि जब हम क्वेश्चन बनाते हैं तो मिलते जुलते ही बनाएंगे ना। दूसरा बना देते हैं हम बहन मायावती जी। तीसरा क्वेश्चन बनाते हैं हम योगी आदित्यनाथ जी। और मैं चौथा क्वेश्चन बनाता हूँ जो भी एक आंसर देना होगा मुझे वो मैं दे देता हूँ, है ना। तो मैंने ये 4 क्वेश्चन यहाँ बनाए, एक तीसरा चौथा बना देते हैं हम, कुछ भी बना देते हैं, राजनाथ सिंह जी बना देते हैं क्योंकि वो भी हमारे मुख्यमंत्री रहे हैं। जो आंसर इसमें है वो योगी आदित्यनाथ जी है, उस पर क्लिक लगा देते हैं। इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि बच्चों की अपने कॉलेज में जो बच्चे हमारे पढ़ते हैं, जो हमारे क्लास के हैं, जिनके लिए हम क्वेश्चन सीरीज बना रहे हैं, उनके लिए हम टाइम भी सेट कर सकते हैं। अगर बच्चे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तेज़ हैं तो कम टाइम रख सकते हैं, 5 सेकंड, नहीं तो ये सेकंड बढ़कर 2 मिनट 4 मिनट तक हो सकता है। बहुत हल्का क्वेश्चन है, 5 सेकंड में पर्याप्त है। इस क्वेश्चन के लिए मार्किंग भी तय होती है कि आप चाहते हैं कि कोई मार्क नहीं देना है, नो मार्क्स, स्टैंडर्ड पॉइंट्स मिलते हैं, डबल पॉइंट्स। छोटा सा क्वेश्चन है तो स्टैंडर्ड पॉइंट्स हम ले लेते हैं। इसके आगे क्वेश्चन सीरीज ऐड क्वेश्चन पर जाऊंगा और धीरे धीरे करके क्वेश्चन बढ़ाते जा सकते हैं। वो क्वेश्चन क्विज के रूप में हो सकते हैं, ट्रू फॉल्स के रूप में हो सकते हैं, और अगर हम पेड वर्जन लेते हैं तो हम पजल ले सकते हैं, क्विज प्लस ऑडियो ले सकते हैं, पोल ले सकते हैं, वर्ड क्लाउड ले सकते हैं। इस प्रकार के बहुत से क्वेश्चन हम ले सकते हैं। मैं दूसरा क्वेश्चन भी क्विज लेता हूँ और मैं उसका भी एक क्वेश्चन बना देता हूँ, क्या कि उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री कौन थे। मतलब वो तो क्वेश्चन पर डिपेंड करता है ना कि आप क्या सब्जेक्ट आप पढ़ाते हैं। आप उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे, है ना। उसमें भी नाम लिख देते हैं। हो सकता है योगी जी को कोई पहला मुख्यमंत्री बता दे, योगी आदित्यनाथ जी पहले मुख्यमंत्री तो नहीं थे शायद, मायावती जी पहली नहीं थी ना शायद। तीसरा मैं लिख सकता हूँ गोविंद वल्लभ पंत, है ना। क्योंकि मैं आपसे इस समय क्वेश्चन बना रहा हूँ आपके सामने एज ए टीचर, तो मैं आपको तो इसका आंसर आपको पता होगा पहले से ही, गोविंद वल्लभ पंत जी थे, है ना। और चौथा हो सकता है उपरोक्त में कोई नहीं, ये भी बन सकता है ना क्वेश्चन। इस पर राइट आंसर लगाया। अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूँ, तो मैं नेक्स्ट क्वेश्चन को एक क्विज के रूप में लेता हूँ, ट्रू और फॉल्स के रूप में। ट्रू और फॉल्स के रूप में भी क्वेश्चन ले सकते हैं। मैथ का क्वेश्चन डाल देते हैं, है ना। जैसे एक क्वेश्चन मैंने बनाया नया, हल्का सा बना देते हैं। 16 को 4 से डिवाइड करके उसमें 5 ऐड करने पर, देखो 16 को मैं बनाता हूँ, 16 को 4 से डिवाइड करने पर, कुछ भी बना लीजिए जो आपको क्वेश्चन चाहिए, 4 से भाग देकर उसमें 5 जोड़ने पर पहले देख लेते हैं क्वेश्चन क्या आएगा। 16 को 4 से डिवाइड करोगे तो 4 आएगा, 5 ऐड करेंगे 9 आएगा, जोड़ने पर 10 आता है। क्या आता है? 10। जोड़ने पर 10 आता है। अब ये पता चलेगा कि ये फॉल्स है या ट्रू। अब आप बताइए, 16 को 4 से डिवाइड करके 5 ऐड करके 9 आएगा, तब तो ये फॉल्स हुआ, तो फॉल्स पे ओके करेंगे, ट्रू पे नहीं करेंगे। और इस प्रकार 3 क्वेश्चन की एक सीरीज मैंने बनाई और आप इस प्रकार इसमें 3 क्वेश्चन की जगह छोड़कर 20 क्वेश्चन बनाइए, जितने क्वेश्चन मर्जी बनाइए, और उसका टाइम भी सेट कीजिए। ये 5 सेकंड का है, 5 सेकंड कर दीजिए, इसका 20 सेकंड नहीं 5 सेकंड कर दीजिए, पर्याप्त होता है। यानी 15 सेकंड का आपने टाइम दिया और 15 सेकंड के टाइम में आपने 3 क्वेश्चन यहाँ बना दिए। उसको सेव करते हैं, उनका एक टाइटल डाल देते हैं। क्या डाल देते हैं? एक उसमें टाइटल मैं डाल देता हूँ, एक जैसे जीके का बनाया तो जनरल नॉलेज बना दिया आज का, या सामान्य ज्ञान, सामान्य ज्ञान मैंने बनाया और इसमें लिख दिया प्रत्येक प्रश्न करना अनिवार्य है। हम इसमें वो भी दे सकते हैं साथ में, प्रत्येक प्रश्न करना अनिवार्य है। ठीक, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, इसमें वो भी दे सकता हूँ कि उस विषय की बात करें जिस विषय पर टॉपिक बना है। कंटिन्यू करेंगे और ये मेरा एक KAHOOT बनकर तैयार हो गया। परंतु ये KAHOOT जो मैंने अभी सामान्य ज्ञान का बनाया, ये मात्र अभी ड्राफ्ट में है, अभी उसको असाइन नहीं किया गया। इसको मैं असाइन करूँगा और असाइन करने के बाद इसमें एक डेट पूछी जाएगी कि भाई क्या किस डेट तक इसे चलाना चाहते हैं हम। हम चाहते हैं कि ये 25 मई तक चले, तो 25 मई तक 12 बजे तक। और क्वेश्चन का टाइमर इसमें ऑन है और इसमें निक नेम जनरेट कर सकता है कि अगर कोई व्यक्ति डालेगा तो उसका क्या निक नेम होगा, इसे क्रिएट कर देते हैं। ये पहले मैंने ज़रूर सेव किया था परंतु फॉर्म क्रिएट नहीं किया था। अब ये फॉर्म क्रिएट होगा। जब आप मोबाइल पर बनाएंगे तो उसमें चैलेंज क्रिएट करेंगे। ये मैंने इसे क्रिएट कर दिया। अब ये क्रिएट हुआ है। क्रिएट होने के बाद इसमें लिखा हुआ आया है कि इनवाइट मोर प्लेयर्स। आप एक से ज़्यादा प्लेयर्स को, 50 प्लेयर्स को बिल्कुल निःशुल्क आप इसे इनवाइट कर सकते हैं। ये कॉपी कीजिए URL, और URL करने के बाद आप क्या करेंगे, उसकी कॉपी हो गया और जहां आपको सेंड करना है उन्हें आप सेंड कर इसे भेज देंगे। अब आप इस लिंक को कॉपी कर सकते हैं और कॉपी कर कर व्हाट्सएप को जिस ग्रुप में आपको भेजना है उस ग्रुप पर आप आराम से इसे कॉपी पेस्ट करें और उस लिंक को आप फॉरवर्ड कर सकते हैं, है ना। तो देखिए लिंक चला गया और इस लिंक पर जैसे ही मैं क्लिक करूंगा दूसरी जगह जाकर, अब आप देखिए क्या होगा।
ये रेडी सेट एंड गो कह रहा है और यह मुझसे पूछ रहा है कि भाई अपना कोई निक नेम मैं डाल दूं। इसे अगर मैं ओपन करना चाहता हूं, मैं निक नेम कोई डाल देता हूं अपना, कोई भी डाल देता हूं, अपना नाम ही डाल देता हूं। डाला, ओके गो, तो मेरा नाम आया और ये सामान्य ज्ञान लिखा आया। ये पहला क्वेश्चन आएगा, पहले ये बताएगा मुझे वर्तमान मुख्यमंत्री का नाम क्या है, तो मैंने डाला योगी आदित्यनाथ। चूँकि ये सही है तो मुझे 560 मार्क्स मिल गए और मुझे नेक्स्ट वो बोलेगा। मैं नेक्स्ट पर जाऊंगा तो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा और नेक्स्ट क्वेश्चन आने के बाद जब वो नेक्स्ट पर जाऊंगा तो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, क्यों जाएगा वो उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे। कोई भी स्टूडेंट उसे खोलेगा, गोविंद बल्लभ पंत मैं बताऊंगा और गोविंद बल्लभ पंत बताने से 762 मार्क्स आए। ये मार्क्स सिर्फ सही बताने के नहीं आते हैं, पर ये साथ ही साथ स्पीड के भी आते हैं। अगर कोई दूसरा व्यक्ति इसे ओपन करके गेम को खेलेगा तो उसके मार्क्स 762 से ज़्यादा भी आ सकते हैं और कम भी। वो डिपेंड करता है कि वो कितनी स्पीड से इसे करता है और किस प्रकार इसे करेगा, कितनी स्पीड से और सही है या गलत। नेक्स्ट पर जाऊंगा तो पहले ही ये शो करेगा। अब मेरे 1322 क्वेश्चन हो गए। अब ये शो करेगा नेक्स्ट क्वेश्चन ट्रू और फॉल्स आने वाला है। 16 को 4 से भाग देकर उसमें 5 जोड़ने पर 10 आएगा। चूँकि ये क्या है, गलत है, पर मैं इसे सही बताऊंगा जानबूझकर। मैंने सही बताया तो ये क्या करेगा, उसे गलत बताएगा। आंसर स्टिक लॉस्ट है ना, ग्रेट ट्राई, कि मैंने ग्रेट ट्राई किया पर ये फिर भी गलत था आंसर। तो सही को पहचाने का, गलत को पहचाने का, एक टीचर को असेसमेंट करने का खुद नहीं, ऐप ही उसे बता देगा गलत है या सही। नेक्स्ट पर जाएगा तो इस प्रकार मुझे तो टोटल ही मुझे पता चल गया कि कितने मार्क्स मेरे आए। और जब इसमें कई ज़्यादा प्लेयर खेल लेंगे, इसे ओपन करेंगे तो पता चलेगा कौन प्लेयर कहाँ पर है, कौन सा बच्चा कहाँ पर है, ये इसे बताएगा।